हलो स्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग, मैंसेल्फ नेहा, आइम यार इंग्लिश टीचर, स्टुडेंट्स, हमने अपनी लास्ट क्लास में एनिमल्स नेम, फर्स्ट चेप्टर बढ़ा था, नेम्स ओफ एनिमल्स, आज हम पढ़ेंगे नेम्स ओफ बर्ड्स, पक्षियों क नाम, ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पक्षियों के नाम, पक्षी क्या होते हैं, जो आप आसमान में उड़ते हैं, पक्षी, ओके, जिनके पंक होते हैं, वो पक्षी होते हैं, तो चलिए पक्षियों के नाम पढ़ते हैं, पस्ट, O-S-T-R-I-C-H, ओस्ट्रिच, ओ T. U. L. T. U. R. E. Vulture, Vulture means Gid, O. W. L. Owl, Owl means Ullu, S. W. A. N. Swen, Swen, Huns, Repeat again, O. S. T. R. I. C. H. Ostrich, Ostrich को हिंदी में शुतर मुर्ग कहते हैं, V. U. L. T. U. R. E. Vulture, Vulture को Gid, O. W. L. Owl, Ullu, S. W. A. N. Swen, Swen, Swen को हिंदी में हंस कहते हैं, ओके, चलिए नेक्स्ट लाइन, C. O. C. K. Cock, Cock means मुर्गा, S. P. A. R. O. W. Sparrow, Sparrow, Goraya, C. R. A. N. E. Crane, Crane को हम हिंदी में सारस कहते हैं, D.O.V.E. डव, डव को हिंदी में फाक्ता कहते हैं I repeat again C.O.C. कॉक, कॉक मिन्स मुर्गा S.P.A. डबल रो, डबल स्पैरो, गॉरैया C.R.A. ऐनी क्रेन क्रेन को हम सारस कहते हैं D.O.V.E. डव, फाक्ता Next line D.U.C. के डव, ड़क मिन्स बतक डग, बतक, P-I-G-E-O-N, पिजन, कबूतर, P-E-A-C-O-C-K, पिकॉक, पिकॉक means मोर, H-E-N, हैन, हैन means मुर्गी. I repeat again, D-U-C-K, डग, डग means बतक, P-I-G-E-O-N, पिजन, कबूतर, P-E-A-C-O-C-K, पिकॉक, पिकॉक means मोर, H-E-N, हैन, हैन means मुर्गी. Next line, P-A-R-R-O-T, पर्ट, पर्ट means तोता, C-R-O-W, क्रो, क्रो means कोव, E-A-G-L-E, इगल, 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 चील, Q-U-A-I-L, क्वेल, बतेर. I repeat again, P-A-R-R-O-T, पर्ट, तोता, C-R-O-W, क्रो, कोव, इगल, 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 चील, Q-U-A-I-L, क्वेल, बतेर. यह आपका चैप्टर 2 है, Names of Birds, पक्षियों के नाम, यह मैंने आपको रीड कर आया है, सभी बच्चे लर्ण करेंगे, इनकी स्पैलिंग्स लर्ण करेंगे, इन्हें हिंदी में क्या बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सभी को पता होना चाहिए, तो सभी करेंगे, और अपनी इंग्लिश की कॉपी में नोट करेंगे, ओके, टैन निम पनी इंग्लिश की कॉपी में लिखने हैं, लर्ण करके, बिना देखें, लर्ण करके, आपको टैन बच्चाहिए, एक बार मैं आपको दुबारा से बतारे हैं, O,S,T,R,I,C,H, O,T,R,illa, J, Gen, OWL OWL, Ullu, SWAN SWAN, Hunts, COCK COP, Murga, SPARROW, Sparrow, Goraya, CRANE, Saras, DOVE, Da, Fakta, D-U-C-K, Duck, Buttock, P-I-G-E-O-N, Pigeon, Kabuter, P-E-A-C-O-C-K, Peacock, Peacock means more, P-A-R-R-O-T, Parrot, Tota, C-R-O-W, Crow, Koa, E-A-G-L-E, Eagle, Shield, यह मैंने आपको एक बार दुबारा से यह चाप्टर रीड कराया है, बर्ड's name आपको पता है, आपका नेशनल बर्ड क्या है, हमारा नेशनल बर्ड, पिकॉक है, P-E-A-C-O-C-K, Peacock, Peacock means more, हमने अपना N Names of Animal भी बढ़ा था, जिसने आपको मैंने नहीं बताया था, हमारा नेशनल बर्ड कौन सा होता है, हमारा नेशनल बर्ड, टाइगर होता है, हमारा नेशनल अनिमल, टाइगर, देखिए इसके पिच्चर यहाँ है, T-I-G-E-R, टाइगर, चीता, ओके, नेशनल अनिमल, टाइगर, और नेशनल बर्ड, पिकॉक, सबी बच्चे, लर्ण करेंगे अपनी बुक में से, उसके बाद, अपनी कॉपी में नोट करेंगे, जिन बच्चों ने बुक्स नहीं खरीदिया, वह बच्चे अपनी बुक्स खरीद लें, क्योंकि आपकी study स्टार्ट हो गई है, आपका book was start हो गया, आपको book में काम करवाया जा रहा है, ओके, तो सभी बच्चे book खरीदें, ओके, thank you.